नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele आप सबका अपने इस चैनल के एक और इन्फॉर्मेटिव और सीरियस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप थंबनेल में भी देख पा रहे हैं, वो है abortion की tendency specially in the first trimester. कहने का मतलब है, हम लोग अपने समाज में ऐसी बहुत सारी महिलाएं देख रहे होते हैं जो कि जब प्रेग्नेंट होती हैं तो उनके pregnency का first trimester, मतलब जो पहले तीन महीने, एक्चुअली हम सब जानते हैं कि जो मानव के अंदर, ह्यूमंस के अंदर pregnency का जो ड्यूरेशन होता है वो होता है थ्री trimester. थ्री trimester मतलब एक trimester होता है तीन महीने का, और जो इंसानी शरीर के अंदर जो गर्भ होता है उसकी एज और उम्र होती है नौ महीने। तो नौ को डिवाइड करा हमने तीन से, तो तीन तिरी के नौ, मतलब तीन trimester होते हैं pregnency के मानव शरीर के अंदर। और ये हमें बहुत फ्रिक्वेंट फाइंडिंग हम देखते हैं कि हम ऐसी महिलाओं को अपने घर में, परिवार में, समाज में देखते हैं जिनके अंदर pregnency तीन महीने के ऊपर जा ही नहीं पाती। कहने का मतलब जब वो प्रेग्नेंट होती हैं, प्रेग्नेंट होने के एक महीने, दो महीने या हद से हद तीन महीने के अंदर उनको अपने आप पर वजाइनम ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, और वो जो गर्भ है, जो वो धारण करा है उन लोगों ने, वो जो गर्भ है उसका abortion अपने आप हो जाता है। तो इसको गायनिक की लैंग्वेज में कहते हैं abortificient tendency in the first trimester, या फिर पहले तीन महीने के अंदर गर्भपात की जो टेंडेंसी है इस महिला के अंदर, वो टेंडेंसी है एज अ डिजीज। कहने का मतलब मैं ऐसे अपने करियर के अंदर कम से कम सैकड़ों केस देख चुका हूं। उन महिलाओं की दिक्कत थी कि वो दो दो तीन तीन बार प्रेग्नेंट हुई और तीनों बार उनका तीसरे महीने के पहले पहले, गर्भ धारण करने के तीसरे महीने के पहले पहले उनकी अपने आप ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती थी और वो जो होता था, जो गर्भ था, उसका abortion हो जाता। तो ये एक अपने आप में एक स्पेसिफाइड डिजीज होता है इन महिलाओं के अंदर। आम बोलचाल की या फिर बहुत सरल तरीके से समझने की भाषा में अगर बात करें तो ये जो महिलाएं होती हैं ये गर्भ को धारण तो कर पाती हैं पर गर्भ को बहुत आगे नौ महीने तक नहीं ले जा सकती। इनकी शरीर में एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसको मैं आगे इसकी पैथोजेनेसिस में, पैथोफिजियोलॉजी में बताऊंगा कि इनकी शरीर में एक ऐसी दिक्कत चल रही होती है कि वो गर्भ को तीन महीने के ऊपर एक दिन तक नहीं टिका पाती, और इसके अंदर तीन महीने के पहले पहले कभी भी इनको हल्की सी पर वजाइनम ब्लीडिंग स्टार्ट होती है, और जब वो पर वजाइनम ब्लीडिंग स्टार्ट होती है तो ये एक आध दिन तो देखती हैं कि मैं भी स्पॉटिंग हो, ऐसा कई बार होता है कई महिलाओं के साथ। पर जब वो गायनिक के पास पहुंचती हैं तो टिल that time bleeding इतनी स्टार्ट हो चुकी होती है कि अल्टीमेटली या तो फीटस अपने आप अबॉर्ट हो जाता है या उसको अबॉर्ट करना पड़ता है क्योंकि वो ब्लीडिंग हम नहीं रोक। तो this is in the Gynaecological language is known as the abortificant tendency in first trimester. और आज की डेट में लाखों की तादाद में महिलाएं हैं सिर्फ इंडिया के अंदर और एक एक स्टेट के अंदर जिनके साथ ये टेंडेंसी होती है। अब ये क्यों होता है, सबसे पहले हम इसका टेक्निकल इशू समझेंगे, क्योंकि आप लोग मुझे अगर अच्छे से जानते हैं तो मैं बिना पैथोफिजियोलॉजी की बात करें मैं कोई वीडियो के अंदर कुछ हवाला नहीं देता। तो इसके लिए थोड़ी सी एक छोटा सा पैथोफिजियोलॉजी को मैं कहानी के रूप में बताता हूँ। हम जानते हैं कि मानव शरीर में बच्चा कैसे होता है कि जो ओवरी से, महिला की ओवरी से ओवम निकलता है, ओवम निकलता है या फिर डिम्ब बोलते हैं जिसको, है ना, हम इसको ओवम बोलेंगे, जो अंडा निकलता है महिला का, वो अंडा निकलता है, उस अंडे को एक मर्द का स्पर्म इस निषेचित करता है, निषेचन मतलब फर्टिलाइज करता है। और अगर ये सक्सेसफुली हो जाता है, उस अंडे के अंदर स्पर्म जाके दोनों एक दूसरे से जुड़ के फर्टिलाइजेशन हो जाता है, तब जाके वहां पे भ्रूण या फिर फीटस बनता है या फिर तब जाके गर्भ ठहरता है। तो ये हमारी एक नॉर्मल फिजियोलॉजी है जिससे कि हम लोग मतलब मानव जो है बच्चे पैदा करते हैं। अब यहाँ पे दूसरी कहानी एक और चालू होती है कि इन महिला, अपन एक महिला के एग्जांपल लेते हैं कि उनका ओव्यूलेशन का टाइम आया, उनका ओव्यूलेशन का टाइम आया, वहां से उनकी ओवरी से राइट या लेफ्ट किसी से भी एक ओवम आया जो कि फंडस में आया। फंडस मतलब ओवरी से वो निकला, <coughs> सॉरी, फिलोपियन ट्यूब को पार किया और जो मेन यूटेरस की बॉडी है फंडस में आकर के बैठ गया। इत्तेफाक से उसी दिन इन लोगों का मूड बना इंटरकोर्स का कि हमको बेबी चाहिए। इनने इंटरकोर्स करा, प्रॉपर टाइम पे करा। अब वो क्या हुआ कि वो जो अंडा आया था या फिर जो एग आया था फीमेल की ओवरी से, उस एग को मेल के स्पर्म ने फर्टिलाइज कर दिया। अब जब ये फर्टिलाइज हुआ तो ये फर्टिलाइज जैसे ही होता है वैसे ही एक दूसरा एक फिनोमिना ट्रिगर होता है। अब आप एक मोटे तौर पे मैं आपको एक फंडा बताता हूं कि आप में से ज्यादातर लोगों को ईस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन के बारे में आपको बहुत गफलत रहती है कि इनमें से किसका क्या काम है। सीधा सीधा समझ लो कि जब भी पर वजाइनम ब्लीडिंग होगी, जैसे कि मासिक धर्म में ब्लीडिंग होती है, 28 दिन के बाद साइकिल चालू होता है तो 5 दिन ब्लीडिंग होती है। ब्लीडिंग कराने के लिए on the regular course during each month जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो होता है, क्या रिस्पॉन्सिबल होता है? ईस्ट्रोजन हार्मोन। जी हाँ, और ईस्ट्रोजन का अपोजिट होता है प्रोजेस्ट्रॉन। कि ब्लीडिंग को जब भी रोकना होगा तो वो रोकने के लिए जो हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है वो होता है प्रोजेस्ट्रॉन। अब सीधी सी बात एक चीज समझ लीजिए, प्रोजेस्ट्रॉन का दूसरा काम है कि अगर 9 महीने pregnancy टिकानी है आप फ्रॉम the day 1 to लेके नौवां महीना तक, नौवें महीने के आखिरी तारीख तक, तो ये pregnancy टिकेगी सिर्फ तभी जब ब्लड के अंदर ईस्ट्रोजन बिल्कुल हो जाएगा खत्म। मतलब एक प्रेग्नेंट महिला में ईस्ट्रोजन बिल्कुल बिल्कुल जीरो हो जाता है और प्रोजेस्ट्रॉन बिल्कुल पीक पे होता है। और जब तक प्रोजेस्ट्रॉन पीक पे रहेगा उस महिला के अंदर ब्लीडिंग होने का और abortion होने का कोई चांस, ठीक है। और अगर उस महिला के अंदर ये प्रोजेस्ट्रॉन आखिरी महीने तक बिल्कुल नौवें महीने तक रहेगा तो नौवें, नौ महीने में इसको कोई ब्लीडिंग नहीं होगी, कोई अबॉर्टिफिकेंट इसके अंदर टेंडेंसी नहीं होगी, इसका abortion नहीं होगा। और at the end of 9 month she will deliver a healthy And very healthy baby. अब ये प्रोजेस्ट्रॉन आता कहाँ से है? अब अब इतना तो आप अभी तक समझ गए होंगे कि बेसिकली इस महिला के अंदर वो प्रोजेस्ट्रॉन जो नौ महीने तक निकलना चाहिए वो खाली तीन महीने ही निकलता है और तीन महीने बाद वो डिजनरेट हो जाता है। तो दोस्तों जहां से हमारा ओवम मतलब अंडा, एग, ओवरी के जिस फॉलिकल से निकल के आया था यहाँ पे बॉडी ऑफ फंडस में, मतलब फंडस मतलब यूटेरस की बॉडी में, और उसको स्पर्म ने फर्टिलाइज करा था, तो जब ये फर्टिलाइज हो जाता है उसके बाद एक न्यूरो एंडोक्राइनोलॉजिकल मैकेनिज्म एक्टिवेट होता है और उसमें होता यह है कि ये जो अंडा जिस ओवरी के पार्ट से निकला था उसकी खाली जगह पे, ओवरी के अंदर उस खाली जगह पे जहां से ये अंडा आया है वहां पे एक चीज बनती है जिसको बोलते हैं कॉर्पस लूटियम। जी हाँ, वो वहां पे जो वैकेंट स्पेस हुआ ना जहां से ये अंडा आया और यहाँ निषेचित हुआ, मतलब फर्टिलाइज हो गया, तो दोस्तों वो कॉर्पस लूटियम जहां से ये एग अंडा आके निषेचित हुआ उसकी खाली जगह पे बनता है कॉर्पस लूटियम, और वो कॉर्पस लूटियम शुरू के इनिशियल first trimester के अंदर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का सिंथेसिस करता है, और वही प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन इस महिला के अंदर शुरू के तीन महीने के अंदर इसके अंदर गर्भपात होने को रोकता है। अब जिन महिलाओं के अंदर ये टेंडेंसी होती है abortion और अबॉर्टिफिकेंट टेंडेंसी, दोस्तों उनके अंदर और कोई दिक्कत नहीं होता। एक्चुअली उनका जो कॉर्पस लूटियम बना है जहां से ये एग निकला और निषेचित हुआ, तो वो जो कॉर्पस लूटियम है जो प्रोजेस्ट्रॉन सिंथेसिस करता है वो बहुत वीक होता है, और उसके वीक होने के कारण शुरू के एक महीने, दो महीने या तीन महीने के पहले पहले जब भी वो कॉर्पस लूटियम डीजनरेट हो जाता है, खत्म हो जाता है, तो महिला के अंदर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन एकदम से कम होता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ब्लीडिंग कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है ईस्ट्रोजन, और ब्लीडिंग रोकने और ऐसी कंडीशन जैसे कि pregnency, तो pregnency कब टिकेगी? जब ब्लीडिंग रुकेगी। तो pregnency को स्टेबलाइज करना, टिकाना और अंत तक ले जाने का काम कौन करता है? प्रोजेस्ट्रॉन करता है। पर इस महिला के अंदर प्रोजेस्ट्रॉन हो गया खत्म। क्यों खत्म हो गया? क्योंकि इसका जो कॉर्पस लूटियम है जो first trimester तक जो बनाता है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन, वो हो चुका है डीजनरेट, और उसके कारण इसकी ब्लड में जब एकदम से प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का प्रभाव कम होगा तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का प्रभाव कम होने के कारण ये एकदम से इसको ब्लीडिंग हो जाएगी, और ये first trimester में मतलब शुरू के तीन महीने के अंदर अंदर अबॉर्ट कर देगी अपने गर्भ को। तो this is the whole pathophysiology of what abortifacient tendency in first trimester. अब एलोपैथी में कोई ट्रीटमेंट नहीं है, आईवीएफ आईवीएफ कितने दनफन चल रहे हैं पूरी दुनिया में चल रहे हैं, आप सबके घर के अंदर जितने दर्शक देख रहे हैं आपके घर में रिश्तेदारी में, यार में, दोस्त में ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल भरे हैं कि वो आईयूएफ आईवीएफ की तकनीकों को आजमाते रहते हैं, फिर भी बच्चे नहीं होते, तो कोई बात नहीं करेंगे। क्या होम्योपैथी में कोई ऐसी मेडिसिन है जो इस महिला के अंदर ये जो अबॉर्ट करने की टेंडेंसी है पहले तीन महीने के अंदर, इस अबॉर्ट करने की टेंडेंसी को खत्म कर दे, या ऐसी कोई homeopathic medicine है जो इसके अंदर इलाज के बाद जो कॉर्पस लूटियम बनेगा उस कॉर्पस लूटियम को बहुत तंदुरुस्त बनाए, जिससे कि शुरू के तीन महीने वो कॉर्पस लूटियम प्रचुर और प्रभावी मात्रा में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन को डिलीवर करें। तो जी हाँ दोस्तों, खुशखबरी की ऐसी मेडिसिन है और मैं खुद पर्सनली कम से कम सैकड़ों केसेस के अंदर महिलाओं की इस प्रॉब्लम से उनको निजात आज तक दिला चुका हूं। And the two most important medicine in homeopathy indicated in the case of the abortificant tendency in the first trimester are, the first one is the Sabina 200। जी हाँ दोस्तों, सबाइना 200 पोटेंसी में, तो सबाइना 200 चार चार गोली दिन भर में तीन बार। And the second medicine is the Secale cor, Secale cor 30 potency में, उसकी भी चार चार गोली दिन भर में तीन बार। इन दोनों मेडिसिन को सिर्फ 30 नंबर शुगर ग्लोब्यूल्स में बनाकर लेना है, सेपरेटली लेना है, मिक्स नहीं करना है। और सबसे चार चार गोली दिन भर में तीन बार, कम से कम इसका चार से पांच महीने आपको सेवन करना है। क्योंकि मैं कुछ बातें बताना चाहता हूँ, अगर आपके घर में कोई बहू महिला है जिसको first trimester में एक बार abortion हो चुका है, तो इस बात के दस गुना ज्यादा चांसेस हैं कि वो अगली pregnency जब भी कंसीव करेंगी तो वो pregnency भी शायद इनकी तीन महीने के अंदर अबॉर्ट हो जाएगी अगर इनका आपने ट्रीटमेंट नहीं करा। तो मिनिमम जो स्पान है ट्रीटमेंट का, which is required to anihilate this tendency of the abortion is at least six month. जी हाँ, छह महीने आप जो है महिला का ट्रीटमेंट करें। अगर आप होम्योपैथिक डॉक्टर हैं तो केयरफुल स्टडी के बाद ये मेडिसिन उनको दें। अगर आप एज अ पेशेंट देख रही हैं ये वीडियो, तो प्लीज भगवान के लिए बाकी यूट्यूबर जो आपको मेडिसिन बताते हैं और आप बिल्कुल अंधों की तरह खा लेते हो, ये मत कीजिए। आप अपने क्षेत्र में अच्छे होम्योपैथिक मेडिकल प्रैक्टिशनर के पास जाइए, इस वीडियो का उसको हवाला दीजिए कि ये आदमी यूट्यूब पे ऐसा ऐसा बोल रहा है, आप इसको वेरीफाई करो ये सही है कि गलत है। अगर वो आपको सलाह देते हैं तो उनकी सलाह के बाद इस आप इलाज को छह महीने लीजिए और छह महीने के बाद इलाज के बाद मैं इस बात का चैलेंज ले रहा हूं कि आप में से जितनी महिलाओं को ये अबॉर्टिफिकेंट टेंडेंसी थी, 99.9% की महिलाओं की ये टेंडेंसी खत्म हो जाएगी। तो ये था एक छोटा सा मीडियम साइज का video abortifacient tendency in first trimester के बारे में। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद समय निकाल करके चैनल से जुड़ने के लिए, वीडियो को देखने के लिए। वीक में आने वाले इवेंट्स में और लाइव स्ट्रीम में आप सबसे बहुत जल्द मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार।